आधार निकासी करने वाले सभी रिटेलर के लिए बहुत बड़ी अपडेट। Suspected Fraud अगर एरर आपका भी आईडी आ रहा है तो क्या आपका आईडी बंद हो जाएगा? जब आप कोई transaction करते हैं तो suspected Fraud लिख के अगर कोई भी बैंक में आपको विड्रॉल करने पे आ रहा है तो क्या आपके मन में ये भी सवाल होता होगा कि अभी कुछ कुछ लोगों का आईडी बंद होना चालू हो गया है तो क्या आपका भी रिटेलर आईडी बंद हो जाएगा? एक्स वाई जेड कोई भी कंपनी का आईडी चलाते हैं तो suspected Fraud के बारे में जानेंगे। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो निवेदन है सही जानकारी के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें और एक लाइक डिसलाइक करना बिल्कुल भी दोस्तों मत भूलिएगा, क्योंकि AEPS money transfer recharge bill payment संबंधित ही हमारा वीडियो होता है। अगर आप आधार से निकासी करते हैं तो निकासी के दौरान कुछ इस तरह से आपको suspected Fraud का एरर देखने को मिलता है जब आप कैश विड्रॉल करते हैं। स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं कई सारे transaction में suspected Fraud, suspected Fraud आ रहा है। तो क्या इसका मतलब होता है? क्या आपका रिटेलर आईडी बंद होने वाला है? क्या आपका रिटेलर आईडी बंद हो जाएगा? इन्हीं सवालों का जवाब आज के इस वीडियो में जानेंगे। पहले हम आपको बता दें दोस्तों कि suspected Fraud Error ये कई बार बैंकों के तकनीकी प्रॉब्लम के वजह से भी होता है। जो हमारा खुद का एक्सपीरियंस है, पिछले पाँच सात दिन पहले यूको बैंक का सर्वर डाउन था तो सारे transaction में suspected Fraud लिख रहा था। इसका मतलब ये नहीं कि सभी रिटेलर का आईडी बंद हो जाएगा। तो मेरा कहने का मतलब है कि रिटेलर आईडी में कोई ज़रूरी नहीं कि सर्वर प्रॉब्लम की वजह से भी ये समस्या होता है। जब आप विड्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आधार नंबर एंटर करने के बाद मोबाइल नंबर एक्स वाई जेड कुछ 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 आप डाल देते हैं। अक्सर आप करते होंगे, नहीं करते होंगे तो कमेंट में आप जवाब जरूर दीजिएगा आप करते हैं कि नहीं। जब कस्टमर कोई विड्रॉल करने के लिए आता है तो ज़्यादातर रिटेलर क्या करते हैं कि खुद का मोबाइल नंबर डाल देते हैं या फिर एक्स वाई जेड कुछ भी nine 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 five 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 कुछ भी डाल देते हैं। ऐसा 95% रिटेलर करते हैं। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। अगर आप नहीं करते हैं तो कमेंट में जरूर बताइएगा। और अमाउंट जो डालते हैं तो अमाउंट में 1010, 2020 ऐसे transaction को भी suspected Fraud माना जाता है। और दूसरी चीज़ें जो हम लोग कर सकते हैं, जो हम लोग नहीं करते हैं, वो करते हैं कि मोबाइल नंबर जब कस्टमर का विड्रॉल होता है तो मोबाइल नंबर कुछ से कुछ आप लोग डाल देते हैं। ये 95% रिटेलर ऐसा ही काम करते हैं। तो बैंक के सर्वर में कभी-कभी सर्वर को लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ गलत transaction हो रहा है, क्योंकि आप सेम मोबाइल नंबर कस्टमर का यूज नहीं करते हैं, जो कि आप कर सकते हैं, इसमें कोई समस्या नहीं है। तो ध्यान रखें, जब भी विड्रॉल करें तो कोशिश करें कि कस्टमर का मोबाइल नंबर यूज करें और 1010, 2020, 3030 ऐसे transaction ना करें, क्योंकि ऐसे में भी आपका आईडी suspected Fraud जैसे transaction Error आपको देखने को मिल सकता है। तो इन बातों का आपको ध्यान रखें सभी रिटेलर, किसी भी कंपनी का अगर आप आईडी चलाते हैं। और दूसरी चीज़ ये कि आपको हम बता दें कि suspected Fraud का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं होता है कि आपने ऐसा काम किया ही होगा। आपने अगर नहीं भी किया होगा तो पर भी कभी-कभी सर्वर प्रॉब्लम की वजह से भी होता है। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। नमस्कार।